हलो गाईज तो कैसे आप सब तो गाईज आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि सेफ मोड सैमसंग के मोबाइल में कैसे हटाया जाता है और लगाया जाता है तो चलिए गाईज मैं आपको इजली स्टेप्स में बता रहा हूँ कि कैसे आप लगा सकते या फिर हटा सकते तो गा कैसे on हो जाता है कभी कदार हाथ से प्रेस हो जाता है तो गाइस उसी के लिए आज मैं easy way में easy tutorial लाया हूँ तो guys easy step है इसका guys आपको just power button on करना है तो guys आपको power button press and hold करना है और यह वाले जो option आपको पास आ रहा है power off का बस उसमें क्लिक करना एक बाल प्रेस एंड होल्ड करना उसको यह दिखिए गाइज आपको सेफ मोट का एक ऑप्शन दिखता होगा तो गाइज जस्ट इसको क्लिक कर देना है अभी गाइज हम लोग वेट कर लेते हैं फोन ओफ हो गया अब फोन ओन हो रहा है गाइस तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं कि यहां पर सेफ मोट का एक ऑप्शन सा आ गया है तो गाइस यही आपको मैं आपको दिखा देता हूं कि यह सेफ मोट on करने से क्या दिक्कत आती है और क्या होता है तो गाइस जैसे कि आप लोग जैसे कि आप लोग सब देख रहे हैं कि यह safe mode on हो चुका है तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि internet का जो मेरा app है वो नहीं खुलेगा क्योंकि downloaded app disabled in safe mode जैसे कि आप लोग देख सकते हैं samsung finance plus whatsapp सारा का सारा disabled हो चुका है तो गाइस यह दिक्कत आती है safe mode में कभी कदार problem हो जाती है हाथ से press हो जाता है किसी को पता नहीं रहता कि कैसे options आता है तो अब मैं बताने वाला हो गाइस कि आपको safe mode off कैसे करना है तो गाइस आपको simply वैसे ही करना है just power button को press and hold करना है और यह जो restart वाली जो option है उसमें click करना है tap again करना है तो गाइस आपको यह phone restart होने वाला है यह phone restart हो रहा है गाइस तो गाइस जैसे कि आप देख सकते है कि यहाँ पे safe mode अब हट चुका है मेरा गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे internet voice recorder जो जो मेरा downloaded apps है वो सब अब enable हो चुका है तो गाइस very very easy step है यह वाला बहुत ही जादा easy step है आप खुछ से भी कर सकते हैं आपको जादा घबरानी की जरूरत नहीं पड़ेगी तो गाइस जाओ और अपना safe mode हटा लो